सलमान खान हिंदी सिनेमा के सबसे बिजी एक्टर्स में से एक है। हाल ही में दुबई से अपना the bank tour पूरा करके मुंबई लौटे सलमान इस साल फिल्म Kabhi Eid Kabhi Diwali में नजर आने वाले हैं। ये फिल्म पहले 2023 में ईद के मौके पर रिलीज होनी थी, लेकिन अब फिल्म की डेट बदल गई है। फिल्म अब 2022 के आखिर में यानी इसी साल दिसंबर में रिलीज होगी। इस फिल्म में सलमान खान एक बार फिर अपने से आधी उम्र की हीरोइन संग रोमांस करते नजर आएंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म के मेकर साजिद नाडियाडवाला ने सलमान खान की फिल्म Kabhi Eid Kabhi Diwali को अब 30 दिसंबर 2022 को रिलीज करने का मन बनाया है। यानी ये फिल्म सलमान खान के जन्मदिन से पांच दिन पहले रिलीज होगी। ऐसे में कहा जा सकता है कि सलमान खान अपने फैंस को इस बार बर्थडे पर यह गिफ्ट देना चाहते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म की शूटिंग इसी साल अप्रैल में शुरू कर दी जाएगी। पोस्ट प्रोडक्शन स्टेज में जाने से पहले ही फिल्म को जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश रहेगी। इस फिल्म में सलमान खान के साथ पहली बार Pooja Hegde on screen romance करती दिखाई देंगी। बता दें कि उम्र में पूजा सलमान के लगभग आधी हैं। सलमान खान जहां छप्पन साल के हैं, वहीं पूजा की उम्र अभी इकतीस साल है। हालांकि इस फ्रेश जोड़ी को देखने के लिए दर्शक बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फिल्म में सलमान खान और पूजा हेगड़े के अलावा साउथ सुपरस्टार वेंकटेश भी दिखाई देंगे। वर्क फ्रंट की बात करें तो सलमान खान फिल्म Kabhi Eid Kabhi Diwali के अलावा टाइगर थ्री में भी नजर आएंगे। इसमें उनके साथ कैटरीना कैफ काम कर रही हैं। इस फिल्म में इमरान हाशमी भी हैं। इतना ही नहीं, फिल्म में कैमियो शाहरुख खान भी करने वाले हैं। इसके अलावा सलमान खान किक टू, दबंग फोर, बजरंगी भाईजान के सीक्वल में नजर आएंगे। सलमान फिल्म पठान में भी कैमियो करते दिखाई देंगे। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।